Sharad Pawar UPA के चेयरमैन हो सकते हैं, ऐसी चर्चा है।
देखो, पवार साहब अगर यूपीए के चेयरमैन बनने जा रहे हैं तो हमारे लिए खुशी की बात है, लेकिन ऐसी कोई मुझे लगता है हलचल मुझे नहीं दिख रही है। कल पवार साहब ने उसका इनकार किया है खुद। पवार साहब बहुत बड़े नेता हैं देश के, महाराष्ट्र के, उनके नेतृत्व में हम सब काम कर रहे हैं। लेकिन जिस upa chairman की बात आप करते हो, वो जो फैसला है उस बारे में अब तक कोई सामने प्रस्ताव आया नहीं है। ये बात अगर पवार साहब खुद आकर कहते हैं तो इसके ऊपर चर्चा करना ठीक नहीं है। हम तो हमेशा उनके हितचिंतक रहे हैं, हितैषी रहे हैं। हम चाहेंगे भी अगर ऐसा कोई प्रस्ताव आता है तो उनके समर्थन भी हम करेंगे, लेकिन देखना पड़ेगा। अभी मैं 2 दिन में दिल्ली जाऊंगा, मैं भी जा रहा हूं दिल्ली में, वहाँ भी कुछ बातचीत चलती है हमेशा। लेकिन नए राजनीतिक माहौल में देश का जो अपोजिशन है उसको एक साथ आकर मजबूती से कुछ निर्णय लेने होंगे। congress पार्टी बड़ी पार्टी है, मैं मानता हूं, लेकिन congress पार्टी लोकसभा में लीडर ऑफ अपोजिशन का पद भी हासिल नहीं कर सकी, ये भी सत्य है। ऐसे में हम सबको एक साथ आकर यूपीए को मजबूत बनाना पड़ेगा। जिस तरह से महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी बनी है, इस तरह से कोई बड़ी आघाड़ी या फ्रंट बन सकता है क्या? तो उसका नेतृत्व कौन करेगा? ये बड़ी बातें हैं। धीरे धीरे।